Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग अपना नेक्स्ट चैप्टर हॉस्पिटल और क्लिनिकल फार्मेसी का, जहां हम लोग पढ़ने वाले हैं जहर के बारे में, पॉइजन है ना, poisoning और पॉइजन। तो बेटा देखो चैप्टर ये ऐसा है, इस चैप्टर में जितने भी टॉपिक हैं वो सारे टॉपिक तुम लोग जानते हो। यस, सब लोग जानते हैं। और जो लोगों ने मेरे फार्माकोलॉजी वाले चैप्टर देखे हैं वो लोग तो 100% इसके अंदर एक एक टॉपिक को जानते हो। सिर्फ एक छोटा सा टॉपिक आएगा एंटीडोट, जिसके बारे में आप लोग जानते हो, ठीक है ना, कि क्या होते हैं। तो बस यहाँ पे आप तुमको यहाँ पे ये जो लेक्चर मैं दे रहा हूं आप लोगों को, यहाँ पे आपको केवल यही समझना है कि किसके अंदर क्या लिखना है। बाद बाकी आपको सब पता है इस लेक्चर के बारे में ना, poisoning क्या होती है, पॉइजन क्या होते हैं, ठीक है, antidotes क्या होते हैं, ठीक है, drug information centre pharmacology में हमने इसको कवर किया था, अगर पढ़ा है उसको तो जनरल फार्माकोलॉजी में तो सब कुछ पता है। सिर्फ एक बार फटाफट इसका हम लोग क्या देख लें, जो जनरल बातें कि हमें ये पता चल जाए कि हाँ क्वेश्चन आने पे हमें ये आंसर देना है। स्टार्ट करें, चलो। तो poison, poison की डेफिनेशन बच्चा बच्चा जानता है। कोई भी ऐसी चीज, कोई भी ऐसा सब्सटेंस जिससे क्या हो, हमारे सेल्स टिश्यू डेड होना स्टार्ट हो जाए, मरना स्टार्ट हो जाए, नुकसान हो जाए। तो poison is defined as a substance, एक ऐसा सब्सटेंस है विच when administered, जब वो दिया जाता है, इनहेल्ड, सूंघा जाए या स्वैलोड, निगल लिया जाए, है ना। जब दिया जाए, देने कई सारे तरीके हैं, शरीर पर टच हो सकता है, सूंघ सकते हैं, जहरीली गैसें वगैरह होती हैं, निगला जा सकता है उसे, ठीक है। कैपेबल ऑफ एक्टिंग डेलिटोरियसली, नुकसानदायक, on the body that is produce ill health of ill health और डेथ, या तो हमारी खराब हेल्थ कर देगा या मौत दे देगा, ठीक है। पॉइजन में भी synthetic, mineral, vegetable, animal origin, तो कुछ भी हो सकता है। पॉइजन जरूरी नहीं है कि किसी एक उससे आए, प्लांट का भी हो सकता है, मिनरल्स भी हो सकते हैं, सिंथेटिक भी हो सकते हैं, एनिमल्स ओरिजिन के भी हो सकते हैं, है ना। एनिमल ओरिजिन में जैसे स्नेक पॉइजन वगैरह होता है, तो कहीं से भी हो सकता है पॉइजन। poisoning क्या चीज है? पॉइजन जहर, poisoning जो उसने जहर फैला देना, हिंदी में समझा जाए तो। poisoning is injury और डेथ, इंजुरी हो जाना है ना, सेल या डेथ का मरना, और डेथ मतलब पूरा इंसान मर जाना। ड्यू टू किसकी वजह से? स्वेलोइंग, निगल लिया हो, सूंघ लिया हो, टच कर लिया हो, कोई जहरीली चीज हाथ में टच हो जाए, गाल में टच हो जाए तो इंफेक्शन फैल जाता है। और इंजेक्टिंग वेरियस ड्रग्स, कोई ड्रग हमने इंजेक्ट कर लिया, जैसे कि लोग ड्रग अब्यूज वगैरह करते हैं, केमिकल, विनोम्स और गैसेस, कोई भी चीज, ठीक है ना, जो इंजरी करती है और डेथ कॉज करती है, ये सब करने की वजह से many substances such as drugs and carbon monoxides are poisonous only in higher concentration. कुछ ऐसी चीजें हैं जिनका डोज जब हाई होगा तो वो पॉइजनस होंगी, अदरवाइज पॉइजनस नहीं होती हैं। Certain types of cleaners are only harmful if ingested. कुछ क्लीनर्स हैं, है ना, जैसे कि फिनाइल वगैरह अपना होता है या कुछ और चीज है, तो जब उसे एक इनहेल किया जाए, खाया जाए तो ही नुकसानदायक होगा, अदरवाइज नुकसानदायक नहीं होता है। While other also emit toxic gases, कुछ केमिकल टॉक्सिक गैसेस रिलीज करती हैं, fumes. Childrens are particularly sensitive to even small amount of certain drugs and chemicals. जो बच्चे हैं वो छोटा सा भी अमाउंट अगर ड्रग का खा ले तो उनके ऊपर ज्यादा असर होता है। तो सिंपल सी बात है, poison poisoning सब जानते हैं हम लोग। How poison enters the body, या तो सूंघ लेंगे या खा लेंगे या एब्जॉर्ब, बॉडी से एब्जॉर्ब हो जाएगा स्किन से, या इंजेक्शन दे देंगे, ठीक है ना। तो टाइप्स ऑफ poison की बात करें, poison इन सब तरीकों से इंजेक्ट, बॉडी में एंटर करता है। टाइप्स ऑफ poison, poison कैसे किस, किस किस टाइप के होते हैं। कोरोसिव, एसिड गिर गया हाथ पे, कोरोसिव एसिड या अल्काली। इरिटेंट, जलन वगैरह पैदा करता है ना, कोई चीज मेटलिक होती है या फिर कोई चीज लग जाए, खराश हो जाए, खुजली हो जाए। न्यूरोटॉक्सिक, दिमाग पे असर करता है, narcotics. Cardio poison, heart failure करेगा, डिजिटलिस, टबैको। रेस्पिरेटरी poison, सांस लेने में अगर दिक्कत आती है, carbon monoxide, carbon dioxide. Then miscellaneous, analgesic, antipyretic, food poisoning, ये मिसलेनियस के अंदर आ जाते हैं। तो टाइप्स ऑफ poison बहुत सारे टाइप्स के होते हैं, ठीक है। कोई कोरोसिव है, कोई इरिटेंट है, कोई न्यूरोटॉक्सिक है, कोई कार्डियो poison. अच्छा, ये सब के सब इन्हीं चार तरीके से बॉडी में जाते हैं। नाउ टाइप्स ऑफ poisoning, ठीक है। poisoning तो देखो जिन जिन तरीकों से जाएँगे उसी उसी टाइप की poisoning आएगी। यानी कि एक poisoning होगी इंजेस्टेड poisoning, खाने की वजह से। एक poisoning होती है इनहेल्ड poisoning, सूंघने की वजह से, ठीक है। तो सिंपल सिंपल चीजें हैं। When poison is taken through mouth, जब मुँह से लिया जाएगा, वेदर इंटेंशनली, जानबूझ करके या अनइंटेंशनली, जाने अनजाने में, इज कॉल्ड इंजेस्टेड poisoning, इसको कहा जाता है इंजेस्टेड poisoning. एग्जांपल्स क्या है? Chemical, fungi, bleach, household thing, pesticide, expired drug वगैरह होती है जो खा लेते हैं, ठीक है। Inhaled poisoning, when person inhales any type of harmful gases is called inhalational poisoning. किसी भी टाइप की हार्मफुल गैस को सूंघ ले अगर तो इनहेल्ड poisoning हो जाएगा। कौन कौन आता है? इंसेक्टिसाइड स्प्रे वगैरह है, सूंघ लिया। गैस सिलेंडर सूंघ लिया, जो गैस सिलेंडर हो गैस को सूंघ लो अगर दिक्कत हो जाएगी। CO2 है, कार्बन डाइऑक्साइड, CO2 को सूंघने से दिक्कत होगी बहुत ज्यादा मात्रा में। CO2 तो रोज ही सूंघते हैं ना लोग, जब सांस ले रहे हैं CO2 body में जा रही है, उससे दिक्कत नहीं है, बिल्कुल CO2 से भरी हुई एकदम गैस सूंघ लोगे तो दिक्कत हो जाएगी। कार्बन मोनोऑक्साइड है, इंडस्ट्रियल गैसेस निकलती हैं, नाइट्रस ऑक्साइड है, हाइड्रोजन सल्फाइड है, तमाम गैसेस हैं जो नुकसान पहुंचाती हैं। नेक्स्ट आते हैं injected poisoning. Injected chemical directly enters the blood, जो ऐसे केमिकल जो डायरेक्टली ब्लड में एंटर कर जाए। कौन कौन है? मेडिसिन कर जाती हैं सिरिंज के थ्रू, बाइट्स, कोई कीड़ा वगैरह काट ले, स्टिंग, कोई कीड़ा डंक मार दे तो सीधा हमारे ब्लड में पहुँचता है वो, तो ये भी क्या हो गया, इंजेक्टेड poisoning के अंदर आता है। Now absorption, Enters the body through skin और म्यूकस मेम्ब्रेन। स्किन और म्यूकस मेम्ब्रेन की हेल्प से क्या हो रहा है, एब्जॉर्ब हो रहा है, ठीक है, या माउथ या नोज से, मुंह में चला गया, मुंह के म्यूकस मेम्ब्रेन से चला गया, नाक में चलेगी, नाक के मेम्ब्रेन से एब्जॉर्ब हो रही है, तो ये क्या आ जाता है, एब्जॉर्प्शन है। Dry chemical, wet chemical, topical medicament जो लगाते हैं हम लोग, ये सब किसके अंदर आते हैं, एब्जॉर्प्शन। तो बेटा सिंपल चीजें हैं, बहुत ज्यादा डिटेलिंग नहीं कर रहा है यहाँ पर मैं, कोई सब तुम लोगों को पता है। टर्म्स अगर क्लियर है, एब्जॉर्प्शन का मतलब क्या होता है, तो सिंपल है। Now causes, causes क्या है, केमिकल, हाउस होल्ड ब्लीच, कहीं ना कहीं रिपीट हो गया ऊपर वाला। इंडस्ट्री के अंदर मिथनॉल, साइनाइड आ गया, पेस्टिसाइड के अंदर ऑर्गेनोफॉस्फेट्स होते हैं, ये केमिकल बता रहा है कौन कौन से हैं। ड्रग की ओवरडोज हो जाए, टॉक्सिक प्लांट, पॉइजनस मशरूम्स वगैरह होते हैं, खा लो, ठीक है। बाइट्स एंड स्टिंग, स्नेक और स्कॉर्पियन डंक मार दें तो दिक्कत है। तो ये कॉजेज ऑफ poisoning है कि इन सब चीजों की वजह से poisoning हो जाती है। क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन कॉमन है ऑलमोस्ट, वॉमिटिंग, उल्टी हो जाएगी, पल्पिटेशन, घबराहट हो जाती है, स्किन रैशेस, खराशेस, रैशेस पड़ जाते हैं, डायरिया हो सकता है, लूज मोशन हो जाए, डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग हो सकता है, सांस लेने में दिक्कत हो, नॉन रिएक्टिंग पीपल हो सकता है, आंखें पुतली फैल की फैली रह गई, असर नहीं कर रही अब वो, बुखार आ सकता है, पेट में दर्द हो सकता है, स्कैंट यूरिन है ना, palpitation, swelling, muscular weakness, dizziness, चक्कर वगैरह, ये सब तो कॉमन चीजें हैं, कोई भी चार पांच छह अपनी याद कर लोगे, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन में लिख दोगे। क्लियर है बातें? Now antidote, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा ध्यान से देखेंगे क्योंकि बाकी सब चीजें तो बचपन से पढ़ते आ रहे हो, कहीं ना कहीं चीजें पता है। एंटीडोट क्या होती है और कैसे काम करती है, ये हमें थोड़ा यहां समझना पड़ेगा। तो एंटीडोट क्या है, किसी का तोड़, जहर का तोड़, जहर जो गया है शरीर में उसका तोड़। तो according to W H O an antidote is defined as, इसको डिफाइन करते हैं थेराप्यूटिक सब्सटेंस, ये थेराप्यूटिक है यानी कि हमको ठीक करेगा, used to counteract the toxic action, इसको हम इस्तेमाल करते हैं टू काउंटरएक्ट, काउंटरएक्ट मतलब उसका विरोध करेगा टॉक्सिक एक्शन का, जो वो जहरीला एक्शन हमारी बॉडी में कर रहा है, जो पॉइजन गया है उसका विरोध करेगा। Of a specified xenobiotic, xenobiotic क्या होता है, कोई भी अनवांटेड थिंग्स जो हमारी बॉडी में चली जाती है वो सब क्या होती है, जीनोबायोटिक होती हैं। Antidote reduce the overall burden of health service in managing the poisoning cases. तो एंटीडोट जो होता है वो कहीं ना कहीं हेल्प करता है, बर्डन कम कर देता है हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स का। तो एंटीडोट अपना काम करते रहते हैं, हेल्थ प्रोफेशनल बाकी अपना काम मैनेजमेंट का करते रहते हैं कि बॉडी में बीपी वगैरह मैनेज करना, वो सब चीजें वगैरह वगैरह वगैरह, ठीक है। The term antidote is Greek word anti डाइडोनल, ठीक है, जिसका मीनिंग होता है गिवन अगेंस्ट, किसी के खिलाफ, किसके खिलाफ, पॉइजन के खिलाफ। In Cambridge dictionary antidote is defined as chemical, इसको डिफाइन किया गया है कैम्ब्रिज डिक्शनरी में ऐसा केमिकल स्पेशली अ ड्रग, खास करके यह ड्रग होता है that limits the effect of poison, जो पॉइजन के असर को लिमिट कर देता है, रोक देता है, और अ वे ऑफ प्रिवेंटिंग और एक्टिंग अगेंस्ट समथिंग बैड, या कोई चीज जो खराब हो रही है उसके अगेंस्ट में काम करेगा। तो poison plus antidote destroy poisoning, simple है बेटा, मजेदार चैप्टर है, आसान सा चैप्टर है। Okay, now classification of antidote की क्लासिफिकेशन कर दें अगर हम लोग, तो तीन कैटेगरी में डाला गया है, फिजियोलॉजिकल, फार्माकोलॉजिकल, फिजिकल और केमिकल।
तो फिजियोलॉजिकल में क्या है या फार्माकोलॉजिकल में क्या है, सिंपल से याद रखेंगे, counteract the effect of poison. Poison के असर को काउंटर एक्ट कर देगा, मतलब खत्म करेगा, by producing the opposite pharmacological effect. तो यानी कि अगर मान लो, अ, जहर बीपी कम करा तो बीपी बढ़ाएगा, उसका उल्टा असर करेगा। क्लियर है बातें? ओके, एग्जाम्पल क्या है? एसीई एसिटाइल कोलिनेस्टरेज इनहिबिटर, मॉर्फिन। जब ये इनहिबिट करते हैं तो मॉर्फिन क्या करेगा, उसका अपोज करेगा। ठीक है, फार्माकोलॉजिकल एंटीडोट में न्यूट्रलाइज और antagonise the effect of toxicant. Neutralise कर देगा या बिल्कुल खत्म कर देगा या एंटागोनाइज करेगा या उसके विपरीत काम करते हैं। कौन? Physiological antidote. तीन तरीके से, पांच तरीके से सॉरी काम करते हैं। Preventing the formation of toxic metabolite, या हो सकता है जो poison जहरीले मेटाबोलाइट बना रहे हैं वो बनना रोक देगा। By facilitation of more rapid और कंप्लीट एलिमिनेशन ऑफ टॉक्सिकेंट। ठीक है, जो ये वाले एंटीडोट हैं ये क्या फैसिलिटेट करेंगे मोर रैपिड, जल्दी से, और कंप्लीट एलिमिनेशन, जल्दी और पूरे के पूरा जो टॉक्सिक बॉडी में फैल गया उसको यूरिन के थ्रू बाहर निकलवा देगा। By competing with the toxicants action at a receptor site, जिस रिसेप्टर पे जाकर के poison काम कर रहा है उसी रिसेप्टर पे जाके ये भी काम करेगा, जाके चिपक जाएगा, तो poison को रिसेप्टर खाली मिलेगा नहीं, poison अपना काम कर नहीं पाएगा। ठीक है, बाय एडिंग, एड मतलब हेल्प करना, in the restoration of normal function, या बॉडी के फंक्शन जो बिगड़ गए, बीपी कम ज्यादा हो गया, हार्ट बीट बढ़ गई है, इन सब चीजों को वापस से नॉर्मल करेगा। तो यही एंटीडोट का काम होता है। तो फिजियोलॉजिकल एंटीडोट किस तरह से काम कर रहे हैं देखने में आ रहा है। नाउ फिजिकल एंटीडोट, फिजिकल मतलब समझ रहे हो, फिजिकल टच, फिजिकल मतलब जिसको हम टच कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपल सा कॉन्सेप्ट क्या है कि हम एक ऐसा एंटीडोट खा लेंगे जो बॉडी में जाएगा, poison को पकड़ लेगा, चिपका लेगा और चलेगा चल मेरे साथ बाहर, यानी कि यूरिन के रास्ते फिर वो उसको बाहर कर देगा। यूनिवर्सल है हमारे पास एक चारकोल, एक्टिवेटेड चारकोल जिसे हम कहते हैं। The agent which is used to interfere with the poison through physical property, physical property, ठीक है, नॉट चेंज देयर नेचर, उसका नेचर को नहीं बदलेगा, फिजिकली उसको पकड़ लिया जा करके, ठीक है, नोन एज फिजिकल एंटीडोट। देखो क्या बोल रहा है, एड्जॉर्ब कर लेगा, एड्जॉर्ब मतलब चिपका लेगा अपने ऊपर। Adsorption is the adhesion of atoms, ion और molecule from a gas, liquid और dissolve solid to a surface, यानी कि जो हमने एंटीडोट खाया है वो अपने सरफेस पर poison को एड्जॉर्ब करवा लेगा। This process creates a film of adsorbate on the surface of adsorbent, यानी कि मान लो ये मेरा एंटीडोट है, ठीक है, इसके ऊपर क्या होगा, poison आकर के इसको चिपका लेगा, इस तरह से poison को चिपका लिया, ठीक है, बहुत माइन्यूट होते हैं ये, माइक्रोस्कोपिक। ओके, एग्जाम्पल क्या है, एक्टिवेटेड चारकोल, यूनिवर्सल एंटीडोट है, बॉडी में किसी टाइप poison हो जाए एक्टिवेटेड चारकोल दे दो, वो चिपकाएगा अपने साथ और यूरिन के रास्ते बाहर निकालेगा। कोटिंग, कई बार क्या कोटिंग होती है, mixture of egg and milk make a coat over the mucosa, पेट में जाकर के म्यूकोसा पे एक लेयर चढ़ा देंगे जिससे कि वो एब्जॉर्ब नहीं होगा, या इंटेस्टाइन के ऊपर पूरी एक लेयर चढ़ जाएगी जिससे कि poison का एब्जॉर्ब होना बंद हो जाएगा। डिसॉल्विंग 10% अल्कोहल और ग्लिसरीन फॉर कार्ब-, कार्बोलिक एसिड, ठीक है ना।
फॉर नहीं होगा और होगा, ठीक है ना। ये क्या करते हैं, 10% अल्कोहल, ग्लिसरीन और कार्बोलिक एसिड, ये एक ऐसा सोल्यूशन तैयार करते हैं कि इसके अंदर पॉइजन आके डिसॉल्व हो जाता है, फिर वो कहीं और बॉडी में डिसॉल्व नहीं होगा और फिर वो बॉडी से बाहर निकल जाता है। क्लियर है? तो ये फिजिकल चेंज यानी कि बाकायदा पॉइजन को पकड़ करके घसीट के बाहर लेगा, चल बॉडी से बाहर, ठीक है। बात समझ में आ रही है? तो बेटा मैंने कहा बातें तुमको पता है, बस थोड़ी समझनी है हमें किसमें क्या लिखना है। It interact specially with toxicant और न्यूट्रलाइज, यानी कि जब हम केमिकल की बात करें यहां पर क्या है, केमिकल इफेक्ट डालेगा। केमिकल इफेक्ट का मतलब उसको केमिकल या तो उसका नेचर बदलेगा, कुछ ना कुछ काम करेगा, रिएक्ट कर जाएगा उसके साथ केमिकली। ये टॉक्सिकेंट के साथ उसको क्या करेगा, इंटरेक्ट करेगा, उसे न्यूट्रलाइज कर देगा। Example metal chelator. Metal chelator क्या होते हैं, ये एक ऐसे एंटीडोट होते हैं जो मेटल को अपने पास क्या कर लेते हैं, ये मेटल, मेटल को ना चिपका लेंगे इस तरीके से। ये एंटीडोट है और मेटल है, मेटल के साथ ना एक बॉन्डिंग बना लेते हैं, एक रिंग टाइप की बॉन्डिंग बनती है। चिलेशन पढ़ा था हम लोगों ने कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स में, ठीक है ना, चिलेट करना। तो मेटल को अपने ऊपर पकड़वा लेगा रिंग, रिंग की तरह। तो metal chelator combine with metals to form complexes that can be eliminated by the kidney. जब ये रिंग टाइप का स्ट्रक्चर बन जाता है एंटीडोट के साथ, फिर ये फाइनली यूरिन से बाहर निकल जाते हैं। It mainly act by two mechanism. इसकी बात करें दो तरीके से काम करता है, कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन और मेटाबॉलिक कन्वर्जन। कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन हमने ये देख ही लिया है, तो देखो क्या बोल रहा है। कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन में क्या है, एंटीडोट मेक कॉम्प्लेक्स, एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बना लेता है एंटीडोट उस poison के साथ with toxicant, making it unavailable to cross the membrane. अब वो जो कॉम्प्लेक्स बन गया वो इतना बड़ा होता है कि सेल मेम्ब्रेन को पार नहीं कर पाएगा, ठीक है। और to interact with the receptor, और इतना बड़ा है कि वो रिसेप्टर से भी, जो सेल्स के ऊपर रिसेप्टर है जहां पे उसे एक्ट करना चाहिए उनके साथ भी वो रिएक्ट नहीं कर पाएगा। अब बेचारा हो गया ठंडन गोपाल, अब वो चल भैया यूरिन से बाहर निकल अब तो, ठीक है। एग्जाम्पल क्या है, DMCA, dimercaprol and dimercaptosuccinic acid are sulfhydryl compounds that bind metals such as arsenic acid और लीड, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं डीएमएसए का जो एग्जाम्पल दे रखा है, डाइमरकेप्रोल और डाइमरकेप्टोसक्सिनिक एसिड, है ना, ये क्या है, आर सल्फाहाइड्रिल कंपाउंड्स होते हैं जो कि मेटल के साथ बाइंड हो जाते हैं, जैसे कि आर्सेनिक और लीड, उसके साथ बंद करके उसको क्या करेंगे, ये बाहर निकाल देंगे। नाउ मेटाबॉलिक कन्वर्जन, उसका रूप ही बदल देंगे। Detoxification to less toxic product, यानी कि जो बहुत ज्यादा पॉइजनस रूप में बॉडी में गया था उसको तोड़ ताड़ के ऐसे रूप में कर देंगे कि अब वो हमारी बॉडी के लिए लेस पॉइजनस हो जाएगा। एग्जाम्पल क्या है, nitrate interact with haemoglobin and cyanide to form cyanometh, cyanomethemoglobin which is less toxic than cyanide. तो नाइट्रेट इंटरेक्ट करता है हीमोग्लोबिन और साइनाइड के साथ एक साथ। साइनाइड वैसे बहुत पॉइजनस है, लेकिन नाइट्रेट इंटरेक्ट करके साइनाइड को किसमें बदल देता है, साइनोमेथ हीमोग्लोबिन में, विच इज लेस टॉक्सिक, जो कि लेस टॉक्सिक होता है, उतना ज्यादा टॉक्सिक नहीं है जितना ज्यादा टॉक्सिक साइनाइड होता है। And interfere with the साइनाइड, ठीक है, आ, और इंटरफेयर करता है साइनाइड के एक्सेस को टू साइटोक्रोम ऑक्सीडेज सिस्टम, ठीक है। तो यहां पर क्या दे रहा है, nitrates plus oxyhaemoglobin give methemoglobin plus cyanide और फाइनली साइनोमिथेमोग्लोबिन। यानी कि किस तरह से प्रोसेस हुई है, नाइट्रेट ऑक्सीहीमोग्लोबिन के साथ मिलता है, ये फिर साइनाइड के साथ मिलेगा और फाइनली क्या बना, साइनोमिथेमोग्लोबिन, जो कि क्या है, लेस टॉक्सिक कंपाउंड है। क्लियर है? ठीक है, अब हम लोग देख लेते हैं mode of action of antidote, कि एंटीडोट काम कैसे करते हैं। और कहीं ना कहीं जो हमने ऊपर टाइप पढ़े हैं वहां से कहीं ना कहीं केमिकल एंटीडोट थोड़ा बहुत इनका वर्किंग समझ में आ रहा है, ठीक है ना। तो देखते हैं काम कैसे करते हैं। तो छह तरीके से इसके काम है, बारी बारी से देखें। इनर्ट कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन, यानी कि ये क्या करेंगे, poison को बिल्कुल इनर्ट कर देंगे, वो कोई भी काम नहीं कर पाएगा। एक्सेलरेटेड डिटॉक्सिफिकेशन, डिटॉक्सिफिकेशन को बढ़ा देंगे, बहुत जल्दी जल्दी डिटॉक्सिफाई करेंगे। रिड्यूस टॉक्सिक कन्वर्जन, ठीक है, receptor site competition, receptor site blockade, बारी बारी से फटाफट देख लेते हैं। छह तरीकों से ये poison के इफेक्ट को खत्म करते हैं। आओ देखते हैं। Some antidote interact with the poison to form an inert complex which is then excreted from the body. तो कह रहा है इनर्ट कॉम्प्लेक्स में क्या होगा, कुछ एंटीडोट इंटरेक्ट करते हैं, जुड़ जाएंगे जाके poison से, और एक इनर्ट कॉम्प्लेक्स, एक ऐसा कॉम्प्लेक्स जो ना फायदा करेगा ना नुकसान करेगा, इनर्ट कॉम्प्लेक्स बन गया, जो कि बाद में excreted by the body, body के द्वारा एक्सक्रीट कर दिया जाता है, मतलब यूरिन से बाहर निकाल दिया जाएगा। जैसे कि chelating agent for heavy metals, जो मैंने ऊपर बताया था, जो एंटीडोट होगा वो मेटल के साथ रिंग बना लेगा, चिलेट कर लेगा, ठीक है। Prussian blue for thallium, thallium के लिए प्रूशियन ब्लू आता है। Specific antibody fragment for digoxin, digoxin का केस भी इसी तरीके से होता है, इनर्ट कर देगा उसे वो। डाइकोबाल्ट एडिटेट फॉर साइनाइड, ठीक है ना। तो ये कुछ ऐसे तरीके हैं जहां पर क्या है, एंटीडोट जो है वो poison को पकड़ेगा और उसके बाद बॉन्डिंग से बना लेगा और उसे इनर्ट कर देता है, बेकार कर देगा। Now accelerated detoxification, some antidote accelerate the detoxification of poison, उसकी डिटॉक्सिफिकेशन यानी कि उसकी असर को खत्म करने को एक्सेलरेट कर देता है। जैसे कि acetyl cysteine act as a glutathione substitute which combines with hepatotoxic paracetamol metabolite and detoxify them. तो बात समझ में आ रही, थोड़ा सा लेंदी हो गया ये। जो एसिटाइल सिस्टीन होता है ये ग्लूटाथायोन की तरह एक्ट करता है, ग्लूटाथायोन सब्स्टिट्यूट विच कंबाइन, जो कि जुड़ जाता है पैरासिटामोल के साथ, उसके जो मेटाबोलाइट्स होते हैं, पैरासिटामोल के जो मेटाबोलाइट्स, जब पैरासिटामोल की poisoning होती है उस केस की बात हो रही है, एंड डिटॉक्सिफाई देम, और उनको डिटॉक्सिफाई कर देता है फटाफट, बहुत जल्दी जल्दी।
Thiosulphate accelerate the conversion of cyanide to non toxic thiocyanate. तो थायोसल्फ-, थायोसल्फेट को बहुत जल्दी जल्दी कन्वर्ट, सॉरी, तो थायोसल्फेट है वो साइनाइड को थायोसाइनेट में कन्वर्ट कर दे रहा है, जो कि क्या है, नॉन टॉक्सिक है। क्लियर है? एक्सेलरेट मतलब बढ़ा रहा है, बहुत जल्दी जल्दी डिटॉक्सिफाई कर रहा है। रिड्यूस टॉक्सिक कन्वर्जन, यानी कि जो उसका टॉक्सिक कन्वर्जन है, जो जब कन्वर्ट हो रहा है किसी टॉक्सिक चीज में, उसको रिड्यूस कर देगा, टॉक्सिक को कन्वर्ट होने नहीं देगा, मतलब जो केमिकल खाया है उसको टॉक्सिक में कन्वर्ट होने नहीं देगा। Antidote reduce the conversion of toxic product, जो आगे जाके और भी ज्यादा जहरीला हो जाएगा। मान लो हमने एक कोई केमिकल खाया सी, वो आगे जाके टॉक्सिक में बदल जाएगा टी, तो हम लोग जैसे ही एंटीडोट खा लेंगे तो इसको इसमें बदलने से रोक देगा वो। सिंपल सी बात है। जैसे कि ethanol which inhibit the metabolism of methanol. Methanol हमारी बॉडी जब पी लेते हैं, जब उसका मेटाबॉलिज्म होता है और वो मेटाबॉलिज्म होकर जो उसके नए प्रोडक्ट बनते हैं वो ज्यादा पॉइजनस होते हैं हमारे लिए, तो हम लोग इथेनॉल को देते हैं बॉडी के अंदर, ठीक है ना, वो मिथनॉल के मेटाबॉलिज्म को रोक देगा, ठीक है। हम्म, कैसे रोकेगा? क्योंकि जो एंजाइम्स हैं अल्कोहल डिहाइड्रोजनेज जो मिथनॉल के ऊपर एक्ट करेगा और उसको कन्वर्ट करेगा टॉक्सिक, आ, केमिकल में, तो ये एंजाइम अब मिथनॉल के ऊपर एक्ट ना करके ये एंजाइम इथेनॉल के ऊपर एक्ट करेगा। इथेनॉल के जो प्रोडक्ट बनते हैं वो इतने जहरीले नहीं होते, हमारे लिए नॉर्मल है। बात समझ में आ रही है? तो हम लोगों ने इस एंजाइम को बिजी कर दिया, वो अब इसको ना कन्वर्ट करके इसको कन्वर्ट करने में लग जाएगा। क्लियर है? कन्वर्जन रिड्यूस करवा दिया। नाउ रिसेप्टर साइट कंपटीशन, जिस रिसेप्टर पे जाके मान लो ये रिसेप्टर है, यहां पे आकर के पॉइजन को काम करना है, ठीक है ना। अब हमने रिसेप्टर साइट कंपटीशन, इस रिसेप्टर की, आ, जो जगह है यहां पर किसको बैठा दिया, एंटीडोट को। अब पॉइजन को जगह ही नहीं मिल रही बैठने के लिए कि वो अपना कोई काम कर पाए, ठीक है। Some antidote displace the poison from specific receptor site. कुछ एंटीडोट अगर पॉइजन यहां लगे हुए हैं तो उनको हटा देगा या खुद आके यहां बैठ जाएगा, उनको काम नहीं करने देगा। तो डिस्प्लेस कर रहा है, यहां पे डिस्प्लेस की बात आ रही है। एंटीडोट इसको यहां से हटा के खुद यहां बैठ जाएगा, thereby antagonising the effect of effects completely. इस प्रकार से जो पॉइजन असर डाल रहा था उसके इफेक्ट को पूरी तरीके से एंटागोनाइज कर देगा, खत्म कर देगा। एग्जाम्पल में क्या है, naloxone which antagonises the effect of opioids a stereo specific opioid receptor site, ठीक है ना। तो ये थोड़े से एग्जाम्पल याद करना थोड़ा दिक्कत आ सकता है। Naloxone which antagonises the effect of opioids, opioids पता ना क्या होते हैं, ओपियोइड जो नारकोटिक्स होते हैं, तो उसका जब ओवरडोज हो जाता है, जब उसको ज्यादा ले लिया जाता है, तो नेलोक्सोन दिया जाता है, जो कि क्या करता है, stereo specific opioid receptor site पे जाकर के बैठेगा और उसको हटाएगा, यानी कि ये इसको उसके रिसेप्टर से अलग कर देगा। बात समझ में आ रही है? रिसेप्टर साइट ब्लॉकेड, ये आ गया ब्लॉकेज वाला, ये था डिस्प्लेस वाला, एंटीडोट आया इसको यहां से हटा दिया, ये है ब्लॉकेड वाला, antidote bind to the receptor site, यहां पर रिसेप्टर पे आकर के एंटीडोट आके चिपक के बैठ जाएगा। रिसेप्टर खाली नहीं है पॉइजन के आने के लिए और पॉइजन को काम करने के लिए, ठीक है।
जिस साइट पर poison को काम करना है वहां पे कौन एंटीडोट आके बैठ गया है और उसको ब्लॉक कर दिया है। इस प्रकार से poison का एक्शन भी ब्लॉक हो जाएगा। This mode of action is best exemplified by atropine which blocks the effect of anticholinesterase agent such as organophosphate, जो अपना पेस्टिसाइड वगैरह में पाया जाता है, ठीक है, एट मस्करेनिक रिसेप्टर साइट। तो ये कहाँ एक्ट करते हैं? मस्करेनिक रिसेप्टर पे काम करते हैं। तो हम लोग क्या दे देते हैं? एट्रोपिन दे देंगे, जो ब्लॉक कर देंगे जाकर के, ठीक है ना। This mode of action best exemplified by atropine which blocks the effect of anticholinesterase agent. तो ये जाकर के वहां पे जाके बैठ जाएंगे, रिसेप्टर ब्लॉक हो गया है तो poison आकर अपना काम नहीं कर पाएगा। Toxic effect bypass, toxic effect को होने नहीं दिया, मतलब जहर तो आया लेकिन जहर को अपना काम करने नहीं दिया, बाईपास कर दिया। कैसे? Antidote bypass the toxic effect of poison. For example use 100% oxygen in cyanide poisoning. जब साइनाइड poisoning होती है तो सांस लेने में दिक्कत आती है, और सांस लेने में दिक्कत इतनी आ सकती है कि मतलब बॉडी में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, कि डेथ हो सकती है। हम क्या लगा देंगे? 100% ऑक्सीजन दे देंगे, तुम बॉडी में ऑक्सीजन कम करो, हमने दे दी, तो उसके इफेक्ट हुआ ही नहीं, उसका इफेक्ट बाईपास हो गया उसका इफेक्ट, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके से एंटीडोट के बारे में चीजें थी जो कि थोड़ा सा इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है और तुमको पढ़ना है और थोड़ा सा लर्न करना पड़ेगा यहाँ पे examples. Now drug information centre, ये बेटा drug information centre जो है, हम्म, हम्म, ओके, drug information centre क्या होता है? drug information centre का सिंपल सी बात समझो, सिंपल, दुनिया भर में आप, हम, डॉक्टर, नर्सेस, जितना भी दवाइयों से रिलेटेड जिन लोगों को काम है, वो उनको कैसे, अच्छा डॉक्टर कैसे पता कि यही दवा काम करेगी? तुम कहोगे सर उन्होंने अपने कॉलेज में सीखा, कॉलेज वालों को कैसे पता? तुम कहोगे सर उन्होंने बुक से पढ़ा है, बुक वाले को कैसे पता? ठीक है, या इस समय जो नए नए केस आ रहे हैं, नई नई दवाइयां कैसे पता? तो बेटा इसमें क्या है, पूरी दुनिया में drug information centres ये जगह जगह अवेलेबल हैं। यहाँ पे जो नई नई दवाइयाँ बनती हैं उनकी सारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके रखी जाती है, और यहाँ से जिस टाइप की इंफॉर्मेशन जिसको जो चाहिए होती है वो ले लेता है, चाहे वो ड्रग को लेकर के इंफॉर्मेशन हो या poison को लेकर के हो। बात समझ में आ रही है? तो ये इंफॉर्मेशन कोई भी ले सकता है, स्टूडेंट है कोई वो ले सकता है, हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं वो ले सकते हैं। तो drug information centre बनाए गए हैं जहां पर हम लोग हर एक ड्रग्स की फुल इंफॉर्मेशन रखी जाती है, क्या इफेक्ट है, क्या साइड इफेक्ट है, क्या किन डिजीज में काम आ सकता है, वगैरह वगैरह, ऑल टोटल इंफॉर्मेशन, ठीक है। तो वही होते हैं अपने drug information centre. तो क्या कह रहा है, drug information is the written और वर्बल इंफॉर्मेशन, ठीक है। हो सकता है मैं फोन करूं कि हाँ भैया मैं ये बोल रहा हूं, मेरे को इस ड्रग के बारे में बताओ, तो वहां से drug information centre पर जो बैठा होगा वो कोई बताएगा मेरे को, वर्बल भी हो सकता है। About drugs and drug therapy, drug therapy के बारे में in response to request from other health care providing organisation.
ठीक है, तो ड्रग इंफॉर्मेशन दी जा रही है लिख करके या बता करके ड्रग के बारे में या ड्रग थेरेपी के बारे में, जब रिक्वेस्ट की गई है, मांगी गई है हेल्थ केयर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा या पेशेंट के द्वारा या कुछ कमिटीज के द्वारा या पब्लिक कम्युनिटी के द्वारा, जिस किसी के भी द्वारा इंफॉर्मेशन मांगी जाएगी drug information centre उसको वो देंगे। बात समझ में आ रही है ना? Drug information centre provide in depth unbiased, एकदम डिटेल में, अनबायस्ड, बिना भेदभाव के। ये नहीं कि हाँ ये दवा खा लो तो उनको कोई फायदा नहीं देखना यहाँ पर, जो दवा के बारे में पूछा उसको पूरा डिटेल देंगे, फायदा है तो फायदा, नुकसान है तो सब बताएंगे, अनबायस्ड, कोई उसमें भी भेदभाव नहीं करेंगे। Unbiased source of crucial drug information to meet need of practicing physician. क्या मुद्दा है? जो फिजिशियन प्रैक्टिस कर रहे हैं कई बार उनको कंफ्यूजन होती है, तो कहां से कंफ्यूजन दूर होगी? भाई मैं डॉक्टर बन चुका हूं पांच साल की पढ़ाई करने के बाद, अब कंफ्यूजन आ गई तो दूर कहां से होगी, मैं किसके पास पूछने जाऊं? Drug information centre. Pharmacist and other health care professional, इनके साथ साथ फार्मासिस्ट और कुछ अदर हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स हैं, उनकी भी जो नीड है कि ड्रग के बारे में जानने को, वो कहां से पूरी होती है? drug information centre से पूरी होती है। First DIC at University of Kentucky in 1960 में खुला था। In US 80% of the hospitals have DIC, 80% hospitals में खुद का डीआईसी है। 5 डीआईसी इन इंडिया, इंडिया के अंदर खुद 5 डीआईसी हैं, हरियाणा सिरसा में, छत्तीसगढ़ के अंदर रायपुर, राजस्थान के अंदर जयपुर, आसाम के अंदर डिब्रूगढ़ और गोवा के अंदर पणजी। ठीक है ना। तो ये जो है तुम्हारे बेटा ये वन मार्क्स क्वेश्चन के तौर पे पूछे जा सकते हैं, तो इनको ध्यान रखेंगे। ऑब्जेक्टिव क्या है, क्या उद्देश्य है भैया, क्यों? To provide an organised database of specialised information needs of practitioner, हम जिससे कि एक ऑर्गेनाइज्ड डाटा हमारे पास मौजूद हो, जो प्रैक्टिशनर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, नर्सेस हैं, फार्मासिस्ट हैं, उनको हम एक डाटा, एक इंफॉर्मेशन दे सकें जरूरत पड़ने पर। To provide accurate and unbiased medicine, है ना, जिससे कि एकदम एग्जैक्ट, एक्यूरेट और बिना भेदभाव के मेडिसिनल इंफॉर्मेशन सर्विस प्रोवाइड करी जा सके। किसको? फार्मासिस्ट को, फिजिशियन को और अदर हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स और कम्युनिटीज में। To promote patient care through rational use of medicine, एक और उद्देश्य है कि ड्रग के बारे में जब अच्छी नॉलेज होगी तो ड्रग का रैशनल यूज हो पाएगा, तो पेशेंट केयर अच्छी हो पाएगी। ठीक है, इंप्रूव पेशेंट एडहेरेंस, ठीक है, इससे क्या है, पेशेंट को जब भरोसा होगा कि हाँ दवाई सही दी जा रही है, तो पेशेंट का एडहेरेंस, वो सही टाइम पर दवाइयाँ खाएगा, सही टाइम पर लेगा, ऐसा नहीं करेगा सुबह खा ली फिर शाम को खा रहा है, दोपहर की खा ही नहीं रहा, ये नहीं होना चाहिए। टू एजुकेट फार्मेसी स्टूडेंट, ठीक है ना, इसका एक और उद्देश्य क्या है, फार्मेसी स्टूडेंट को एजुकेट करना। To serve as effective providers of medicine information, ठीक है ना, फार्मेसी स्टूडेंट को जब एजुकेट कर देंगे तो वो क्या करेंगे, इफेक्टिव प्रोवाइडर बनेंगे मेडिकेशन इंफॉर्मेशन के। जब फार्मासिस्ट के पास पूरी इंफॉर्मेशन होगी तो वो एक सबसे अच्छे प्रोवाइडर होंगे मेडिसिन के, मतलब उनके बारे में नॉलेज रखने वाले। तो ये सब ऑब्जेक्टिव है जो तुम लोग यहाँ पे दे सकते हो। अब बात करें requirement of drug information system, उसकी क्या क्या रिक्वायरमेंट है। तो रिक्वायरमेंट ठीक वैसी होती है एक ड्रग इंफॉर्मेशन सिस्टम, खुद सोच के देखो कौन कौन होगा वहां पर, ट्रेंड पर्सनल होंगे, कंप्यूटर होगा, नेट होगा, स्पेस होगा, जगह होगी, सारी चीजें होंगी ना। तो देखो क्या क्या होगा, स्पेस और ऑर्गेनाइजेशन होगा, ऑफिस होता है एक तरह से। drug information centre की रिक्वायरमेंट मतलब ये जो ऑफिस है drug information centre का, ये जो ऑफिस है तो क्या क्या चाहिए होगा, मन से बना लो। स्पेस चाहिए होगा, Different parameters are considered by determining the requirement of space and organization. These factors include availability of space, budget, type of activities offered, staff resources. क्या एक्टिविटी देनी है, कितना स्टाफ रखना है, कितना स्पेस रहेगा, ये सब चीजें हमारे उसके अंदर रिक्वायरमेंट रहती है उसकी, ठीक है। Setup and equipment, the centre should equipped with computer होना चाहिए, प्रिंटर मटेरियल होना चाहिए, प्रिंटेड मटेरियल, ठीक है ना, जैसे कि current periodical, bound journal volume, reference text, भाई वो लोग भी तो कहाँ से इकट्ठा करेंगे, ये सब चीजों से इंफॉर्मेशन इकट्ठी कर रहे हैं। And has access to Medline and internet and various other online drug and medical references, जो ऑनलाइन मेडिकल रेफरेंसेस या साइट्स वगैरह हैं उनके सारा एक्सेस वहां पे होना चाहिए। Centre should have direct access to computerised online data searching CD ROM, search करने के लिए सीडी रोम होना चाहिए जहां पे पूरा डाटा रहता है कि सर्च करें और फटाफट इंफॉर्मेशन निकाल करके जो मांग रहा है उसको दे सके, ठीक है। And access to world wide web W W dot should be available, है ना, यानी कि सीधी सी बात है जब world wide web W W W W available होगा तो वो इजीली कोई भी इंफॉर्मेशन को क्या है सर्च कर पाएंगे और उसको कलेक्ट करके नोट करके एक कंपाइल कर पाएंगे, ठीक है ना, किसी बुक में या किसी जगह पर। तो सेटअप एंड रिक्वायरमेंट सिंपल सी बात है, ये सब चीजें चाहिए ही चाहिए एक डीआईसी के अंदर। Staff, student and time. DIC require one full time director, one full time resident and six pharmacy student. ये उसका अंदर स्टाफ होना चाहिए। The state pharmacy council provide the secretarial support, ठीक है ना, डीआईसी में सपोर्ट मिलता है। This centre also serve as training site, यहाँ पे ट्रेनिंग्स वगैरह भी होती है for under graduate and post graduate student of pharmacy. Pharmacy students का यहाँ पर ट्रेनिंग भी चलती है, ठीक है ना। तो कौन कौन स्टाफ होना चाहिए, एक डायरेक्टर होगा, एक फुल टाइम रेसिडेंट जो हमेशा वहां रहेगा, छह फार्मेसी स्टूडेंट होंगे। तो ये लिखना है तुमको यहाँ पर। सर्विस एक्टिविटी, क्या क्या सर्विस होने वाली है। The staff answer the questions related to drug matter, वहां जो भी स्टाफ है वो आंसर करेगा ड्रग मैटर को लेकर कोई क्वेश्चन आया हुआ है तो, particularly to those related to safety of drug, खास करके अगर ड्रग को लेकर की सेफ्टी को लेकर के, ड्रग की सेफ्टी को लेकर के कोई क्वेश्चन आया हुआ है तो उसको आंसरिंग करेंगे। तो doctor, pharmacist and patient could visit the centre in person to get information. Doctor, pharmacist और पेशेंट पर्सनली सेंटर पर जाकर के इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं। The literature searches are provide free of charge to all hospital faculty. जो लिटरेचर सर्चेस हैं, मतलब जहां पे सारी इंफॉर्मेशन होती है, लिटरेचर डॉक्यूमेंट्स वगैरह होते हैं, वो फ्री ऑफ चार्जेस होने चाहिए, ठीक है ना। Clinician and pharmacy staff for patient specific issues and for researches as well as teaching activity, यानी कि जो लिटरेचर है वो वहां पर क्या होना चाहिए, फ्री ऑफ कॉस्ट होना चाहिए, जिसके अंदर सारी इंफॉर्मेशन होती है, ठीक है। तो ये सर्विस एक्टिविटी, सर्विस एक्टिविटी खुद से लिख सकते हो ना, जितना भी ड्रग से रिलेटेड क्वेरी आएगा वो देना है। जो लिटरेचर है वो फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करवाना, ये नहीं कि उसके लिए भी तुम पैसा ले रहे हो, ऐसा नहीं होगा। वर्किंग मॉडल क्या रहेगा, बुक जर्नल, बुक और journals, computer database, world wide web और पॉइजन सेंटर भी यहां पर रहता है। ड्रग इंफॉर्मेशन सर्विस कौन कौन? Physician, pharmacist, nurses, researchers, student, pharmacian, therapeutic committee, legal aided, drug industries और मार्केटिंग फर्म्स। ये क्वेश्चन पुट अप कर सकती हैं, ये आंसर करेंगे, ठीक है, रिप्रिंट करेंगी, answer to telephone call, computer retrieval system, internet search, publication and education, drug policy decision के बारे में बताएंगे, कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस, शेयरिंग और डिबेटिंग इंफॉर्मेशन टू पेशेंट्स। तो यहां से क्वेश्चन गया और ये सारे आंसर आ रहे हैं, आंसर ये सब हो सकते हैं। क्लियर है बातें? तो एक ये वर्किंग मॉडल है, ये तीन चार चीजें इसके अंदर होनी चाहिए, ये सब लोग क्वेश्चन पूछ सकते हैं और इनको इस तरीके से आंसर देने हैं। आंसर चाहे कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस का हो, चाहे शेयरिंग और डिबेटिंग हो, कुछ भी हो, उनको आंसरिंग किसी इन सब फील्ड में इनको आंसरिंग करनी पड़ेगी। आगे आते हैं नाउ ड्रग इंफॉर्मेशन सोर्सेस। तो बेटा ड्रग इंफॉर्मेशन सोर्सेस अगर तुम लोगों को याद हो तो मैंने आगे मेंशन भी किया हुआ है, introduction to pharmacology lecture 2 point number 9, यहां पर मैंने ड्रग इंफॉर्मेशन सोर्सेस को पूरा डिटेल में बताया हुआ है। वही सारी चीजें मैंने यहां लिखी हुई हैं, तो इसको मैं यहां पर पूरा पूरा डिटेल में नहीं पढ़ूंगा, केवल यहां पर क्या चीजें देखेंगे, थोड़ी सी हिंट दे दे रहा हूं मैं। ड्रग इंफॉर्मेशन सोर्सेस क्या होती हैं कि आखिरकार ड्रग्स को लेकर के हम लोग सोर्सेस कहां से इकट्ठी करते हैं, ऐसी मन से बना लेंगे क्या? तो तीन तरीके हैं सोर्स, मतलब तीन सोर्सेस हैं जहां से हम ड्रग की इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं। पहला सोर्स होता है रियल एक्सपेरिमेंट ट्रायल्स, जो हम रियल के एक्सपेरिमेंट्स और ट्रायल्स करते हैं वो होता है प्राइमरी सोर्स, ठीक है ना। एडवांटेज क्या था, ये सब जो मैंने ये लेक्चर बताया है, सभी बच्चे इस लेक्चर को जाएंगे, ठीक है ना, इस लेक्चर का मैं लिंक भी डाल दूंगा उसमें डिस्क्रिप्शन में, जाकर इस लेक्चर को देखेंगे। केवल ये वाला पार्ट पढ़ लेंगे एक बारी, और पढ़ लिया है तो तुमको जरूरत नहीं पड़ने वाली है। सीधा आता हूं एडवांटेज पे। अब जो चीज प्योर है, क्लिनिकल ट्रायल कर लिया, हजार दो हजार लोगों पे ट्रायल किया और अपना एनालिसिस दे दी, ये हो गया प्राइमरी सोर्स। इसका एडवांटेज क्या क्या है, हम सीधा एडवांटेज डिसएडवांटेज की बात करेंगे जो कि वहां मेंशन नहीं किए थे मैंने। मोस्ट करंट एविडेंस जो लेटेस्ट चल रहा होता है उसके बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है। Provide data on new drug, जो नए ड्रग का एक्सपेरिमेंट हो उसका डाटा मिल जाता है। Can personally assess validity of studies, है ना, हम लोग खुद उसकी जो स्टडी है उसको पर्सनली एसेस कर सकते हैं, असेसमेंट कर सकते हैं, सही है या गलत है, ठीक है। अब journal article provide the most current information about the drugs, जो जर्नल्स आते हैं छपते हैं ऑल ओवर वर्ल्ड, जो रिसर्च चलती रहती है, करंट ट्रायल्स चलते रहते हैं, ठीक है, वो सारी इंफॉर्मेशन जो आ रही है ड्रग्स के बारे में, and ideally should be the source of answering the for answering therapeutic question, ठीक है। जर्नल्स इनेबल फार्मासिस्ट टू, यानी कि जितनी भी नए नए ट्रायल्स होते हैं वो जर्नल में छपते हैं और उसमें कई सारे, मतलब एक तरह से क्या हो रहा है, should be the source of answering the therapeutic question. और वहां पर क्या है, थेरेपेटिक क्वेश्चंस के आंसर्स हमको मिलते हैं। थेरेपेटिक मतलब जो नई नई चीजें आ रही हैं, नए नए क्वेश्चंस अराइज होते हैं ड्रग्स को लेकर के, वहां पे उनके लेटेस्ट आंसर मिलते हैं। और वहां से फार्मासिस्ट को क्या हेल्प मिलती है? फार्मासिस्ट इस जर्नल को पढ़ करके keep up to date with professional news, जो लेटेस्ट न्यूज आ रही है उसको अपने आप को अप टू डेट रख सकता है। Learn how another clinician handle a particular problem, same problem को जो है यहां पर एग्जिस्ट करती है, यहां पर हम लोग कैसे डील कर रहे हैं, दूसरी कंट्रीज में दूसरे लोग कैसे डील कर रहे हैं। Keep up with new developments in pathophysiology, diagnostic agent, pathophysiology में कोई नई डेवलपमेंट आई है या डायग्नोस्टिक, डायग्नोस करने के तरीके में नई तकनीक आ गई या थेरेपेटिक रेजिमेंट में कुछ नया संशोधित तरीके आ गए हैं, ठीक करने के नए तरीके आ गए हैं, तो उनको अपना क्या कर सकता है, नॉलेज में रख सकता है या नॉलेज यहां से गेन कर सकता है। डिस्टिंग्विश यूजफुल फ्रॉम यूजलेस और इवन हार्मफुल थेरेपी, डिस्टिंग्विश कर सकता है यूजफुल को फ्रॉम यूजलेस और हार्मफुल थेरेपी से। मान लो हमको थेरेपी यहाँ यूज कर रहे हैं और दूसरी कंट्री में कोई दूसरी थेरेपी यूज हो रही है सेम डिजीज के लिए, तो वो डिस्टिंग्विश कर सकता है इन जर्नल्स की हेल्प से कि अच्छा ये वाली थेरेपी अच्छी है कि ये वाली थेरेपी अच्छी है। Enhance communication with other health care professionals and consumers, यहाँ से उसका कम्युनिकेशन बढ़ता है कि दूसरे प्रोफेशनल्स और कंज्यूमर्स के क्या व्यूज हैं, उससे उनका क्या कम्युनिकेशन हो रहा है। ऑब्टेन कंटिन्यूइंग एजुकेशन क्रेडिट, लगातार एजुकेट हो रहा है। Share opinion with other health care professional through letters to the editor, editors को लेटर लिख सकता है और वहां से अपनी, आ, जो बातें हैं उनको शेयर कर सकता है। Prepare for the broad certification examination in pharmacotherapy, nutrition support, oncology etcetera, यानी कि सीधी सी बात है फार्माकोथेरेपी, न्यूट्रिशन सपोर्ट और ऑन्कोलॉजी में अपने आप को एक ब्रॉड लेवल पे क्या कर सकता है, प्रिपेयर कर सकता है कि उनके ट्रीटमेंट के लिए क्या चीज बेस्ट है। तो कहीं ना कहीं जो प्राइमरी सोर्स होता है रियल एकदम जो एक्सपेरिमेंट हो रखे होते हैं उनके ये सब बेनिफिट है, और फिर वो जर्नल में छपते हैं, जर्नल में छपने के बाद फार्मासिस्ट को ये सब बेनिफिट हो जाते हैं। बात समझ में आ रही है? नाउ डिसएडवांटेज क्या है? May not lead one to best decision because of limited scope. यहां से हम लोग एकदम बेस्ट डिसीजन नहीं निकाल सकते क्योंकि लिमिटेड होता है, हजार दो हजार के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया वहां से अपना डिसीजन दे रहे हो तो बेस्ट नहीं कह सकते। डाटा कैन बी पुअर और कॉन्ट्रोवर्शियल, डाटा पुअर हो सकता है, प्रॉपर नहीं किया गया होगा तो कॉन्ट्रोवर्शियल पुअर हो सकता है। एवरी स्टडी हैज लिमिटेशन, हर किसी की लिमिटेशन होती है, कुछ कंडीशन है, किसी ने बड़ों, बूढ़ों पर कर ली है, किसी ने बच्चों पर कर ली है, एक दवा है सब पे करके देखना चाहिए था, तो कुछ लिमिटेशन हर जगह होती हैं। Too complex for patient, patient को समझने के लिए बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, वो इन प्राइमरी सोर्स से अपनी नॉलेज गेन नहीं कर पा-, कर सकता है। ऑल्दो यद्यपि publication of an article in a well known respected journal enhance the credibility of information content in the article. ये बात सही है कि एक वेल नोन और रिस्पेक्टेड जर्नल के अंदर अगर आर्टिकल छपा है तो हम उसको सही मानते हैं।
This does not guarantee that the article is accurate. इसका मतलब ये नहीं है कि जो आर्टिकल छपा है वो एक्यूरेट ही है, नो डाउट वो अच्छा होगा लेकिन एक्यूरेट है इसकी गारंटी नहीं है, ठीक है। तो ये इसके डिसएडवांटेज आ गए। इस तरह सेकेंडरी सोर्स, सेकेंडरी सोर्स क्या होता है, सिंपल बता देता हूं मैं कि जो आ, वो हुआ है, एक्सपेरिमेंट हुआ है, उसको छाप दिया कि ऐसा एक्सपेरिमेंट किया, ऐसा रिजल्ट आया, पूरी दुनिया में चला जाता है, फिर दुनिया भर से उसके ऊपर व्यूज आते हैं, दुनिया भर से उसके ऊपर रिमार्क्स आते हैं, रिमार्क्स आने के बाद फिर संशोधन होता है और फिर एक संशोधन होकर के एक नई थ्योरी या नया कॉन्सेप्ट तैयार हो जाता है, वो होता है हमारा सेकेंडरी सोर्स। तो एडवांटेज क्या है? Quick access to primary literature. जब सेकेंडरी सोर्स होता है उसमें प्राइमरी सोर्स के बारे में पूरा एक शॉर्ट फॉर्म में सारी बातें लिखी हुई होती हैं, तो क्विक एक्सेस मिल जाता है प्राइमरी लिटरेचर के लिए। The journal resources are peer reviewed and of high standard. जो जर्नल रिसोर्सेज होते हैं यानी कि प्राइमरी वाले हो, पीर रिव्यू, पीर मतलब जो साथी लोग होते हैं उन्होंने रिव्यू कर लिया है उसको और इसकी वजह से उसका स्टैंडर्ड बढ़ गया है। अब रिव्यू कर लिया गया तो वो रिमार्क करते हैं गुड बैड, इसके अंदर ये होना चाहिए, इसके अंदर ऐसा होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, हमने ट्राई किया था उसके अंदर ये निकला था। तो अब जो रिव्यू आ चुका है और रिव्यू होने के बाद अब जो आर्टिकल आया है यानी कि अब जो सोर्स बन गया है सेकेंडरी, तो वो क्या हो गया, पहले वाले से बेटर हो गया है, हाई स्टैंडर्ड का हो गया है। Many primary sources consult to write articles. ठीक है, सेकेंडरी सोर्स का एडवांटेज क्या है, प्राइमरी रिसोर्सेज को कंसल्ट किया जाता है सेकेंडरी सोर्स लिखने के लिए। अगर प्राइमरी सोर्स नहीं होगा तो सेकेंडरी सोर्स बनेंगे ही नहीं। Now disadvantage, each database is different in time between publication and addition and addition in the secondary sources. तो देखो क्या होता है, कह रहा है हर एक database different is different in the time between publication. एक ट्रायल हुआ पब्लिकेशन में छपा, उसी के ऊपर कोई दूसरा ट्रायल हुआ वो पब्लिकेशन में छपा, तो एक गैप क्रिएट हो गया। क्या क्रिएट हो गया? गैप क्रिएट हो गया है। तो डाटाबेस के अंदर क्या है कि एक उसी पब्लिकेशन में एक टाइम क्रिएट हो गया, इसके रिजल्ट कुछ और थे, उसके रिजल्ट कुछ और आए हैं, अब थोड़ा सा चक्कर हो रहा है कौन किसको पढ़े, इसको देख करके एक सेकेंडरी वो बन गया होगा सोर्स, नया ट्रायल जो हुआ उसकी वजह से एक सेकेंडरी सोर्स बनेगा, तो कंट्रोवर्सी क्रिएट हो जाती है। ठीक है, often require more expertise to use the primary और टर्सरी रिसोर्सेज। मतलब क्या है, सेकेंडरी रिसोर्सेज एक तरह से समरी होती है, तो एक एक्सपर्ट बंदा ही सेकेंडरी सोर्स को अच्छे से समझेगा और दूसरे को समझा पाएगा, नॉर्मल इंसान नहीं चाहिए, तो एक एक्सपर्ट बंदा चाहिए, एक्सपर्टाइज चाहिए। Because of the large amount of information one must be proficient in searching of useful information needed. क्योंकि जो प्राइमरी सोर्स होता है उसमें पूरा इंफॉर्मेशन दे रखी होती है, तुम उसमें से क्या चाहते हो तो उसके लिए तुमको क्या होना पड़ेगा, प्रोफिशिएंट होना पड़ेगा। प्रोफिशिएंट मतलब आप सक्षम हो कि पूरे डाटा में से अपने काम का डाटा ढूंढ पाए, अदरवाइज दिक्कत है। Too complex for patient, patient के लिए दिक्कत है, पेशेंट सेकेंडरी जो सोर्सेस हैं उनसे अपना क्या कर सकता है, नॉलेज को गेन नहीं कर पाएगा, क्योंकि पेशेंट को सारी नॉलेज नहीं होती है। ठीक है ना, कि सीधा पढ़ ले और समझ ले, ऐसा नहीं हो पाएगा पेशेंट के लिए।
टर्सरी सोर्स, टर्सरी सोर्स क्या हुआ? प्राइमरी हो गया, सेकेंडरी हो गया, सब कुछ हो गया, रिव्यू आ गया, सब कुछ एकदम ठप्पा लग गया कि हाँ अब यही सही है। अब वो चीज क्या आ जाएंगी, छप करके किताबों में आ जाती हैं। अब किताब तो किताब, फिर वो तो फाइनल चीज आ गई है, यानी कि उस पर मोहर लग चुकी है, हंड्रेड परसेंट सही है, वो होता है हमारा टर्सरी सोर्स, ठीक है ना। तो एडवांटेज क्या है टर्सरी सोर्स के? प्रोवाइड कॉम्प्रिहेंसिव इंफॉर्मेशन। एक किताब होती है, किताब के अंदर पूरी कॉम्प्रिहेंसिव डिटेल में इंफॉर्मेशन मिल जाती है। Information reflect views of multiple experts in the field. उस किताब के अंदर कई सारे एक्सपर्ट्स, मान लो आठ दस तरीके के प्राइमरी सोर्सेज से मिलकर सेकेंडरी सोर्स बना है, फिर वहां से टर्सरी बना है, तो किताब के अंदर उन सभी के व्यूज लिखे हुए होते हैं, वहां से फायदा मिल जाता है, सारे व्यूज एक साथ मिल जाते हैं। कन्वीनियंस एंड एक्सेसिबल, आसान होता है, किताब खरीद ली, सारा डाटा मिल गया। Fast and easy to use, है ना, आसान है, हमें इसके बारे में चाहिए किताब ले लो, किताब में सारा डाटा एक साथ होगा। ये नहीं कि पहले इसकी स्टडी पढ़ो, फिर इसकी पढ़ो, फिर इसकी पढ़ो, फिर इसमें से इसका निष्कर्ष निकालो, फिर ऐसा नहीं है। किताब के अंदर डायरेक्ट दिया हुआ है, इजी टू यूज हो गया है। Citation to primary and secondary sources, primary और सेकेंडरी सोर्सेज के बारे में जिक्र दे रखा होता है दो चार लाइनों की, हाँ ऐसा ऐसा हुआ था, वहां से ये निष्कर्ष निकला है। Information is well accepted in medical practice, और ये इंफॉर्मेशन जो टर्सरी सोर्स की होती है वेल एक्सेप्टेड, सबसे ज्यादा एक्सेप्ट की जाती है मेडिकल प्रैक्टिस के अंदर, क्योंकि अभी इनके ऊपर मोहर लग गई कि ये चीजें सही हैं, तभी टर्सरी सोर्स में कन्वर्ट होती हैं ये। डिसएडवांटेज क्या है? लेस करंट इंफॉर्मेशन। अब कोई टर्सरी सोर्स में आया, कोई चीज नई आ गई है तो वो तो नहीं छपी होगी उसके अंदर, तो करंट इंफॉर्मेशन नहीं मिलेगी हमको। हाई डिपेंडेंसी और इंटरप्रिटेशन ऑफ ऑथर, जो उसका ऑथर है उसने प्राइमरी सोर्स सेकेंडरी सोर्स को किस तरीके से इंटरप्रेट किया है, किस तरीके से उसकी व्याख्या करी है, तो उसके ऊपर सारी डिपेंडेंसी रहती है। गलत कर देगा तो गलत ही हो जाएगा वो। Possible error in translation, human bias. Translation primary और सेकेंडरी सोर्स को ट्रांसलेट करने में कोई गलती हो सकती है, ह्यूमन बायसिंग हो सकती है कि नहीं यार ये नहीं, ये खराब है, मैं इसको नहीं लूंगा, ये साइंटिस्ट से मेरी बनती नहीं, मैं इसको नहीं, इसको नहीं लूंगा, मैं इन साइंटिस्ट को लूंगा, ऐसा हो सकता है, ठीक है। इनकरेक्ट इंटरप्रिटेशन और ऑफ इंफॉर्मेशन और lack of capability of author, ऐसा हो सकता है कि इनकरेक्ट इंटरप्रिटेशन ऑफ इंफॉर्मेशन, जो इंफॉर्मेशन थी उसका इंटरप्रिटेशन, उसका व्याख्यान, उसका व्याख्या सही नहीं की गई है, या ऑथर है जो उसका राइटर है जो लिख रहा है किताब को, वो उतना अच्छा कैपेबल नहीं है कि हर एक चीज को सही से इंटरप्रेट कर सके, तो किताब मेरी गलत छप जाएगी, ठीक है। बस ये एडवांटेज डिसएडवांटेज मैंने फार्माकोलॉजी में कवर नहीं किए थे, तो मैंने यहाँ बता दिए हैं, ठीक है। बाद बाकी ये वाला पार्ट जो है ड्रग इंफॉर्मेशन सोर्सेज को फार्माकोलॉजी से एक बार पढ़ोगे रिवाइज हो जाएगा, वहां के लिए भी यहाँ के लिए भी। ये कुछ ड्रग इंफॉर्मेशन साइट्स दिए मैंने, किस तरीके से ये भी सोर्सेस हैं कि इन साइट्स पे तुम्हें तमाम नॉलेज मिलती है, कहाँ पे कि ड्रग्स के बारे में कि कौन सी ड्रग्स क्या है और क्या नहीं है, उसके क्या इफेक्ट्स हैं, क्या साइड इफेक्ट्स हैं वगैरह वगैरह सारी चीज़ें, क्या ट्रायल्स हुए हैं वगैरह, काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन मिल जाती है ऑनलाइन। बात समझ में आ रही है। सर्विस अफोर्डेड बाय डीआईसी, तो कौन कौन सी सर्विस दे रहे हैं drug information centre?
तो इस सिंपल सी इंफॉर्मेशन अबाउट ड्रग, ड्रग के बारे में दे रहा है, पॉइजन मैनेजमेंट के बारे में दे रहा है, पेशेंट को एजुकेट कर रहे हैं, assistance on drug uses in patient, patient के अंदर ड्रग को कैसे यूज करना है, investigating, professional assistance for investigating investigations in drug uses, ठीक है, प्रोफेशनल असिस्टेंस मिलती है ड्रग को इन्वेस्टिगेट करने के लिए। Drug related information on hospital staff, hospital staff को ड्रग रिलेटेड इंफॉर्मेशन दी, दी जाती है। Reporting and investigating adverse drug reaction, adverse drug reaction के बारे में रिपोर्ट और इन्वेस्टिगेशन, ये सारी सर्विस कहां से मिल रही है हमको? डीआईसी के द्वारा दी जाती है। तो हमारा हेडिंग था, क्या हेडिंग थी हमारी? Drug information centres and services. तो ये सर्विसेज हैं उसकी, कौन कौन सी सर्विस, तो सर्विसेज में तुम लोग और भी लिख सकते हो अपने मन से बना करके, कोई वो नहीं है। नाउ जैसे कि drug information centre होता है, वैसे ही हमारे पास क्या है, poison information centre है। यहाँ पे स्पेशली हम पॉइजन की बात करेंगे। तो पॉइजन को लेकर अगर हम बात करें तो क्या है, poison information is specialised area, यह एक खास एरिया है ऑफ ड्रग इंफॉर्मेशन, ड्रग की इंफॉर्मेशन को लेकर के, which includes information about the toxic effect of chemical. तो poison information centre, यहां पे हम लोग केमिकल्स के टॉक्सिक इफेक्ट्स की बात करेंगे केवल, ठीक है ना। केमिकल्स हैं, पेस्टिसाइड्स हैं, हजार्डस मेटल मटेरियल्स हैं, स्पिल्स हैं, हाउस होल्ड प्रोडक्ट हैं, ओवरडोज हो गई है, ठीक है, of therapeutic medicine including mushrooms, animal toxin, bites of snake, spider and other venomous creature and sting. मतलब सीधी सी बात है, जहां कहीं से भी पॉइजन आ सकता है बॉडी में, वो सारी इंफॉर्मेशन हमें poison information centre से मिलेगी कि हम उसको कैसे ठीक करेंगे, क्या दवाइयाँ होनी चाहिए उसको लेके, क्या मैनेजमेंट होगा, सारी बातें यहाँ मिल जाती हैं। The poison information centre और poison control centre provides poisoning related information to health care professional and the public across India. वही चीज आ गई, बस देखो वहां ड्रग था, ड्रग की जगह केवल पॉइजन कर देंगे, बाकी पूरा सेम है। यहाँ सारी इंफॉर्मेशन पॉइजन को लेकर दी जाएगी। किस किस को दी जाएगी? हेल्थ केयर को, प्रोफेशनल्स को और पब्लिक को, जो मांगेगा उसको मिलेगा, ठीक है। PCC were establish for two reason, दो वजह से इसको स्टैब्लिश किया गया, to provide rapid access to information valuable in assessing and treating poisoning. क्योंकि पॉइजन ऐसा होता है तुरंत जान चली जाती है, तो तुरंत कॉल करेंगे, तुरंत वहां से इंफॉर्मेशन मिलेगी, तुरंत उसका ट्रीटमेंट हो जाएगा। इन केस कोई हेल्थ केयर प्रोफेशनल मरीज को देख आया है और फंस गया है कि क्या करना है, तुरंत यहाँ कॉल करके अपना पूछ सकता है। To assist with poisoning prevention, और साथ साथ में किस तरीके से हम पॉइजन से बचें, जैसे मान लो पेस्टिसाइड इस्तेमाल कर रहे हैं तो क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, वगैरह वगैरह, तमाम इंफॉर्मेशन हमें प्रिवेंशन की यहीं से मिलती है।
फंक्शन, तो फंक्शन सारे वही आ जाएंगे। एसेस करना, treatment recommendation during poisoning via 24 hour emergency telephone service, ठीक है ना। यहाँ पे 24 आवर फंक्शन क्या क्या रहेगा, treatment recommendation, assessment and treatment recommendation during poisoning, poison के दौरान असेसमेंट और ट्रीटमेंट रिकमेंडेशन 24 आवर, किसी भी टाइम कॉल करो। Provide public and professional education programme, professional और पब्लिक दोनों को एजुकेशनल प्रोग्राम प्रोवाइड करवाती है। To collect data on poisoning, poisoning को लेकर के दुनिया भर में जैसा भी डाटा है वो सारा कलेक्ट करना। टू परफॉर्म रिसर्च, फिर पॉइजन के ऊपर रिसर्च करना, कैसे बॉडी में करता क्या है, बॉडी किस ऑर्गन को जाकर अफेक्ट कर रहा है, सारी चीजें। To perform toxicology analysis, toxicology की बॉडी में जाकर के क्या टॉक्सिक चीजें क्रिएट कर रहा है। To develop treatment protocol for poison management, poison के मैनेजमेंट के लिए प्रोटोकॉल कि अगर मान लो आ, इस, आ, उसने काटा है, किसने, सांप ने काट लिया, तो सबसे पहले क्या करोगे, तो बोला जाता है ना अच्छे से टाइट से बांध दो जिससे कि जहर आगे ना बढ़े। तो प्रोटोकॉल फॉलो करने होते हैं कि अगर ऐसा हुआ तो पहले ये करें, फिर ये करें, फिर ये करें। Assist the public and health care provider during hazardous material spills, ठीक है, पब्लिक को असिस्ट करना है या हेल्थ केयर प्रोवाइडर को असिस्ट करना है ड्यूरिंग हजार्डस मटेरियल स्पिल्स। अगर कोई पॉल्यूशन, जहरीला वातावरण के अंदर कोई जहरीली चीज फैल गई है, है ना, स्पिल मतलब फैलना, पानी में फैल गया है या वायु में फैल गई है, हवा में फैल गई है, तो किस तरीके से असिस्ट किया जाएगा पब्लिक को और हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स को, ये काम भी इसी का ही है। क्लियर है। सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन सेम रहेगा जैसा कि डीआईसी का है, कोई भी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन में चेंजेस नहीं आएगा। लास्ट में हम एक कंपैरिजन कर लेते हैं जो कि थोड़ा जरूरी है कि आखिरकार सब कुछ सेम है तो डीआईसी और पीसीसी, drug information centre और poison information centre में क्या डिफरेंस है। तो बोथ हैव कॉमन गोल, दोनों का गोल क्या है, कॉमन है, provide comprehensive, accurate and timely information to the client. दोनों का गोल बराबर है। क्या गोल है कि सारी इंफॉर्मेशन टाइम पर अपने क्लाइंट को दे दी जाए, ठीक है। Both use the information to enhance the medical care of patient, दोनों का काम एक ही है कि पेशेंट की मेडिकल केयर को बढ़ाया जा सके। Both have similar information retrieval process and physical layout, दोनों का जो रिट्राइवल प्रोसेस है यानी कि गैदर करने का इंफॉर्मेशन का वो सेम ही है। फिजिकल लेआउट्स क्या क्या प्रोसेस होनी चाहिए वो दोनों में लगभग सेम है, ठीक है। Despite these similarities there are number of important differences between them, भले ही सारी सिमिलरिटीज हैं कुछ डिफरेंसेस भी हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूं क्लाइंट की, तो public versus health care professional की बात करूं तो poison, poison के जो poison सेंटर होता है वहां पे लगभग 88% पब्लिक कॉल करती है, ठीक है, और 9 से 10% DIC calls came from public. DIC के अंदर केवल 9 से 10% ही पब्लिक कॉल करती है, यानी कि आ, क्योंकि जाहिर सी बात है पब्लिक होते हैं, किसी को एकदम poison मतलब खा लिया किसी ने या poisoning हो गई है तो डॉक्टर, मान लो डॉक्टर दूर हो जाए तो डॉक्टर के पास जाएगा, तब तक वो यहाँ से हेल्प ले लेगा, ठीक है ना, इसीलिए पब्लिक ज्यादा कॉल करती है। एडमिनिस्ट्रेटिव डिफरेंसेस, आवर्स, कितने घंटे किस ऑफिस में काम हो रहा है, तो पॉइजन सेंटर्स ऑपरेट करते हैं 24 आवर अ डे, जबकि डीआईसी में 9 एम टू 5 पीएम काम होता है। PCC require large staff compare to DIC. PCC में ज्यादा स्टाफ चाहिए होता है, पॉइजन का मैटर है, अलग अलग तरह के पॉइजन वाले डि-, अ, केस के लिए अलग अलग डिपार्टमेंट बैठा दिए गए, अलग अलग लोग बैठाए गए हैं। स्नेक वाला खटाक से स्नेक वाले के पास भेज दिया कॉल, बताओ भैया इसको, ठीक है, अच्छा पेस्टिसाइड खा लिया, पेस्टिसाइड वाले के पास ट्रांसफर कर दिया, तो अलग अलग डिपार्टमेंट रहेगा। PCC relies not only on pharmacist but also on other health care professional, nurses, physician and technician, ठीक है ना। पीसीसी में वो केवल फार्मासिस्ट ही नहीं, कई और लोगों पर भी क्या करता है, डिपेंड करते हैं वो। पीसीसी ज्यादा एक्सपेंसिव बैठता है डीआईसी के कंपैरिजन में। और रिस्पॉन्स टाइम की बात करें, कॉल किया है अगर पीसीसी को तो 5 मिनट के अंदर रिस्पॉन्स देना पड़ेगा, वरना बंदा चला जाएगा। पी-, और जो डीआईसी है उसमें ठीक है, एक दिन दो दिन में आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो पीसीसी के अंदर ये डिफरेंसेस आते हैं, काफी सारी चीजें सेम है बट काफी सारी चीजें डिफरेंट भी है, ठीक है, बात समझ में आई। तो ये था हमारा पॉइजन के ऊपर लेक्चर, चैप्टर पूरा खत्म हो जाता है, ठीक है। नोट्स डिस्क्रिप्शन में लिंक में दे दिए जाएँगे, ये मेरा फोन नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझे कॉल करें, और नंबर और अच्छे चाहते हो तो ऐप का इस्तेमाल कर सकते हो, बहुत सारी फैसिलिटीज आपको ऐप में मिल रही हैं जिससे कि आप अपने नंबरों को और ज्यादा इंक्रीज कर सकते हैं। ओके, तो पढ़ते रहिए, रिवाइज करते रहिए, ऑल द बेस्ट।